हेलो व्यूअर्स, कैसे आप लोग। आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसे घर बैठे आप अपने गाड़ी का ENGINE OIL और oil filter कैसे चेंज कर सकते हो। ठीक है, ये चीज़ काफ़ी आसान है, अगर आप लोग एक बार देख लोगे तो आप इजीली कर सकते हो, क्योंकि काफ़ी बार क्या होता है सर्विस सेंटर जाने का मन नहीं होता है, तो घर बैठे कैसे आप ये चीज़ कर सकते हो मैं आज आप लोगों को बताऊंगा। और दोस्तों मैं बताता हूँ, पहले मैं यामाहा ल्यूब यूज़ करता था और आज मैं यूज़ करूँगा motul seven one double zero fully synthetic. तो इसको लगाने के बाद गाड़ी में जो चेंजेस भी आएगा वो भी नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने की कोशिश करूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले मैं बता देता हूँ मैं क्या क्या यूज़ करता हूँ। तो ये जो टूल सेट आप लोग देख रहे हो, इस टूल सेट को यूज़ करके गाड़ी का जो प्राइमरी बेसिक मेंटेनेंस का जो जो काम आता है ना, वो सब कुछ आप इसको यूज़ करके कर सकते हो। बहुत ही एक यूज़फुल टूल किट है और मैंने इसे अमेज़न से ख़रीदा है। अगर आप लोग चाहते हो तो इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, ताकि आप लोग इजीली लिंक को क्लिक करके ये प्रोडक्ट खरीद सको। और इसके बाद आता है ENGINE OIL। तो दोस्तों मैं आप लोगों के साथ एक चीज़ पहले ही बोल दूँ, मेरा गाड़ी का जो है थर्ड सर्विस ऑलरेडी हो चुका है और हर एक बार यामाहा सर्विस सेंटर में जाके ही हुआ है और उधर यूज़ करा जाता है Yamaha sporty premium fully synthetic ten W forty का ENGINE OIL। ठीक है, तो ये वो ENGINE OIL भी काफ़ी अच्छा है, लेकिन मैं थोड़ा अपग्रेड चाहता था और भी परफॉर्मेंस चाहता था, इसलिए मैं motul सेवन वन डबल जीरो में शिफ्ट हुआ हूँ। और मैं थोड़ा बहुत कंफ्यूज था motul सेवन वन डबल जीरो को लेकर और castrol power1 ultimate को लेकर, और मैंने काफ़ी ज़्यादा रिसर्च किया। उसके बाद मुझे ये प्रोडक्ट, motul का जो प्रोडक्ट है मुझे अच्छा लगा, उसका जो स्पेसिफिकेशन है मैं पूरा पढ़ के देखा तो मुझे ये ज़्यादा अच्छा लग रहा था, इसलिए मैं यूज़ लिया। आप लोग कोई भी ले सकते हो, ऐसे कोई बात नहीं है। और लास्ट में ये देख रहे हो, ये है यामाहा का ओरिजिनल oil filter, इसका प्राइस है टू फोर्टी सेवन रुपीज़। तो पुराना ENGINE OIL को ड्रेन करने के लिए सबसे पहले इंजन का नीचे एक ड्रेन नट रहता है, उसको आप लोगों को खोलना पड़ेगा और उसको खोलने के लिए चाहिए होगा ट्वेल्व एम एम का रिंग स्पैनर। तो इधर मैं देखिए ट्वेल्व एम एम का रिंग स्पैनर को यूज़ करके इसको खोल रहा हूँ, लेकिन इसको खोलने में मुझे काफ़ी सारा परेशानी आ रहा है। ये क्यों आ रहा है, इधर मैं एक पॉइंट उठाना चाहूँगा। लास्ट मेरा गाड़ी जहाँ पर सर्विस हुआ था वो यामाहा ऑथोराइज सर्विस सेंटर पे ही सर्विस हुआ था। उधर क्या होता है, उधर काफ़ी ज़्यादा बंदा बहुत एक्सपीरियंस भी होता है और काफ़ी सारा बंदा अनएक्सपीरियंस भी होता है। तो किसी भी रीज़न से मेरा गाड़ी का जो ड्रेन नट है उसको उन्होंने ज़्यादा टाइट कर दिया, जो कि ज़्यादा टाइट बिल्कुल भी करना नहीं चाहिए, क्योंकि इसके ऊपर एक वॉशर रहता है। अगर इसको आप ज़्यादा टाइट करोगे तो वो वॉशर भी ख़राब हो सकता है, तो इसको बिल्कुल भी ज़्यादा टाइट नहीं करना चाहिए। तो किसी भी तरीके से मैंने इसको खोल लिया। तो देख सकते हो इस तरह से आप लोग ड्रेन नट को खोल के सारा का सारा जो ENGINE OIL है वो बाहर निकल सकते हो। और ENGINE OIL, अ, जब बाहर निकलेगा उसके नीचे एक आप लोग एक, अ, बर्तन टाइप का कुछ रख देना है, ताकि सारा का सारा जो ओल्ड ENGINE OIL है वो पूरा कलेक्ट हो जाए अच्छी तरीके से। तो आप लोगों को मैं एक सजेशन देना चाहता हूँ, आप लोग जब भी ENGINE oil change कीजिए, अ, अ, गाड़ी को थोड़ा वार्म अप करके उसके बाद ENGINE OIL को चेंज कीजिए, क्योंकि क्या होता है गाड़ी अगर आपका ठंडा होगा तो इंजन के अंदर जो पार्टिकल्स रहता है, जो dust रहता है, ठीक है, जो इंजन चलने के बाद जो छोटा छोटा metal पार्टिकल्स जमा होता है, सब engine oil के अंदर कलेक्ट होके रहता है। और वो अगर इंजन ठंडा रहेगा तो वो थोड़ा नीचे बैठ जाएगा, ठीक है, इंजन वॉल के अंदर चिपक के रहेगा। उस टाइम में अगर आप लोग engine oil change करते हो, इंजन का फ्लैशिंग पूरी अच्छी तरीके से नहीं होता है। इसलिए मैं रिकमेंड करता हूँ कि अब जब भी engine oil change करो, गाड़ी को थोड़ा वार्म अप करो, चलाओ, उसके 10-15 मिनट बाद आप लोग ड्रेन नट है उसको खोलो, क्योंकि इंजन इंजन अगर हीट होगा तो ऑयल भी पतला हो जाएगा, ठीक है। ऑयल के अंदर सारा जो गंदगी है वो घुल मिल जाएगा। उसके बाद ड्रेन नट को आप खोलो, जो पूरा dust जो है engine oil के साथ मिक्स होकर बाहर निकल आएगा। तो ये आपके इंजन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा। तो ये टिप्स मैंने आपको दिया है, ज़रूर से आप लोग फॉलो करने की कोशिश करना। और पूरा engine oil बाहर निकलने के बाद आप लोग थोड़ा गाड़ी को लेफ्ट साइड में टिल्ट करना, उससे क्या होता है थोड़ा बहुत अंदर जो भी engine oil रहता है वो भी बाहर निकल आता है। तो engine oil पूरा निकलने के बाद ये प्रोसेस आप लोग ज़रूर करना, गाड़ी के थोड़ा लेफ्ट साइड में टिल्ट करना ताकि एक्सेसिव engine oil जो भी रहता है इंजन के अंदर वो बाहर निकल आए। तो दोस्तों ये देखिए मेरा गाड़ी का engine oil का कंडीशन 2500 किलोमीटर राइड करने के बाद engine oil का जो कंडीशन है ये हुआ है, ठीक है। मैं इसको कलेक्ट करके रख देता हूँ क्योंकि motul के साथ इसको कंपेयर भी करना है मुझे। और दोस्तों आप आप लोगों को oil filter का जो कैप होता है उसको खोलना पड़ेगा, उसका तीन बोल्ट होता है। उसके लिए आप लोगों को चाहिए होगा फाइव एम एम का एलन की। मेरे पास ये टूल अवेलेबल था तो मैंने इससे इसको खोला। इधर भी आप लोग देख सकते हो कि इसको ज़्यादा टाइट कर दिए इन्होंने, क्योंकि इसको ज़्यादा टाइट बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। उसके अंदर एक ओरिंग होता है वो भी डैमेज हो सकता है। तो oil filter cap को आप लोगों को इस ऐसी तरीके से खोलना पड़ेगा और उसमें दो छोटा छोटा नट रहेगा और एक बड़ा नट रहेगा, ठीक है। तो ऐसी तरीके से आप तीनों बोल्ट को खोल के oil filter को इजीली बाहर निकल सकते हो। और oil filter का कंडीशन भी आप लोग देख लीजिए, ख़राब हो गया है। और मैं यही रिकमेंड करता हूँ क्योंकि आप जब भी engine oil change कीजिए oil filter को ज़रूर रिप्लेस कीजिए। तो ये तो ये इंजन के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, इंजन का लॉन्ग लाइफ के लिए भी काफ़ी अच्छा माना जाता है। उसके बाद आप लोग जो नया oil filter है उसको लीजिए और उसको लगाने से पहले नया engine oil से उसको प्रॉपर तरीके से भिगा लीजिए। उसके बाद oil filter जिधर प्लेस होता है उस जगह को एक साफ़ कपड़े से अच्छी तरीके से साफ़ कर लीजिए ताकि उधर कोई dust ना रहे। एंड उसके बाद आपको इसको प्लेस करना पड़ेगा। आप लोग ध्यान से देखिएगा, इसके इसके दोनों तरफ दोनों एक एक बड़ा होल है और एक छोटा होल है, ठीक है। जो छोटा होल है वो पीछे की तरफ जाएगा और जिस तरफ बड़ा होल है वो सामने की तरफ रहेगा, क्योंकि जो कैप है इसका, इस कैप के बीच में एक लंबा सा पार्ट रहता है, उस होल में ये पार्ट घुसेगा, फिर आपको इस फिर आप लोग इसको प्रॉपर तरीके से फिट कर पाओगे। उसके बाद आप लोगों को जो तीनों बोल्ट है उस बोल्ट को प्रॉपर तरीके से लगाना होगा। इधर भी आप लोग ध्यान रखिएगा कि तीनों बोल्ट को ओवर टाइट आप लोग मत कीजिएगा, जितना तक मिनिमम टाइट होता है उसके बाद छोड़ दीजिए, ज़्यादा टाइट मत कीजिए, क्योंकि ज़्यादा टाइट करोगे तो उसके अंदर जो ओरिंग होता है वो डैमेज होने के चांसेस रह जाता है। उसके बाद एक क्लीन कपड़े से वो पूरा जगह आप लोग साफ़ कर लीजिए।
Engine oil डालने से पहले नीचे जिधर ड्रेन नट था, जिस जगह से आप लोग engine oil ड्रेन किए थे, उस जगह को थोड़ा साफ़ कर लीजिए। उसके बाद engine oil डालने से पहले आप लोग ज़रूर से याद करके नीचे जो ड्रेन नट आप लोगों ने खोला था engine oil ड्रेन करने के लिए, उसको ज़रूर से याद करके लगाइए, ठीक है। और ड्रेन नट को जो प्रॉपर से हाथ से घुमा के टाइट कीजिए। उसके बाद जो रिंग स्पैनर आप लोग यूज़ किए थे, ठीक है, वो जो भी आप लोग टूल यूज़ करते हो उससे उसको यूज़ करके आप लोग इसको नॉर्मली टाइट कीजिए, ओवर टाइट मत कीजिएगा, जिधर आके वो रुक जाता है उसके बाद छोड़ दीजिएगा। उसके बाद engine oil डालने के लिए इंजन के राइट साइड में एक कैप रहता है ब्लैक कलर का प्लास्टिक का, उसको आपको खोलना पड़ेगा और उसके बाद आप लोगों को engine oil डालना पड़ेगा। और इस जगह पे आप लोगों को एक बात ध्यान रखना पड़ेगा, अगर आप लोग खाली engine oil change कर रहे हो तो आप लोगों को 1.35 लीटर engine oil डालना पड़ेगा। लेकिन आप लोग अगर engine oil change कर रहे हो और उसके साथ साथ oil filter को भी रिप्लेस किए हो, तब आप लोगों को 1.45 लीटर engine oil डालना पड़ेगा। ये बात आप लोग ज़रूर से ध्यान में रखना। मैंने यहाँ पर oil filter replace किया हूँ, इसलिए 1.45 लीटर engine oil इधर मैं डाल रहा हूँ। इसलिए मैंने एक लीटर का जो डब्बा है उसको पूरा डाला। उसके बाद मेज़र करके 450 एम एल में engine oil इसके अंदर डाला। उसके बाद जो कैप रहता है ऊपर का ब्लैक कलर का, उसको टाइट कर लीजिए और हो गया। उसके बाद चलिए इंजन को स्टार्ट करके देखते हैं कि इंजन से कैसा साउंड आ रहा है। जैसे कि आप लोग इधर सुन सकते हो कि इंजन से काफ़ी अच्छा एक स्मूथ सा साउंड निकल के आ रहा है। और मैंने काफ़ी जगह पे रिसर्च करके भी देखा ये engine oil इंजन के लिए काफ़ी अच्छा होता है, इसका परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा है। तो चलिए आज का वीडियो इतना ही था। तो आप लोग इस वीडियो को देख के आई होप आप लोग थोड़ा बहुत तो सीख ही गए होंगे कि कैसे engine oil और oil filter को चेंज किया जाता है। और अगर आपके मन में कोई डाउट है तो ज़रूर से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछिए। और आप लोग ये भी कमेंट करके बताइए आप लोग कौन सा वीडियो देखना चाहते हो कि एयर filter कैसे चेंज करें, डिस्क पैड को कैसे चेंज करें। तो जो भी आप लोगों के मन में क्वेश्चन रहेगा तो ज़रूर से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएगा, मैं उसके ऊपर ज़रूर से वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। तो फिलहाल के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।